अस्सलामुअलैकुम। आज हमने बहुत ही खूबसूरत butterfly के साथ में ये pant design बनाई है और इसमें हमने बारीक बारीक pearls भी लगाए हैं। तो कैसे बनाया है ये शुरू करते हैं। तो ये देखिए, सबसे पहले हमने एक butterfly की स्केच ली है और हमने ये पेपर कैनवस लिया है चिपकाने वाला। तो हम इसको इसके ऊपर इस तरीके से रखेंगे और इसे ड्रॉ कर लेंगे। देखिए, बहुत आसान तरीके से हमने इसे ड्रॉ कर लिया है। देखिए, इस तरीके से हमने थोड़ा डार्क कर लिया है और हमने अपने pant के कपड़े पे इसे चिपका लिया है। तो ये देखिए, हम pant का कपड़ा लेंगे इस तरीके से। अब हम इसे butterfly को इसके ऊपर हम बराबर अपनी सिलाई के सेंटर पे रखेंगे इस तरीके से, ठीक है। अब इसे टाचनी लगा के इसे अच्छे से सेट कर लेंगे और जहाँ जहाँ पे हमारा निशान है वहीं पे हमें सिलाई लगा के इसे कंप्लीट कर लेना है। तो ये देखिए, इस तरीके से हमारी सिलाई कंप्लीट हो गई है। तो अब हम एक पॉइंट के गैप से सेम इसी तरीके से एक निशान और लगाएंगे और उसी निशान पे हम इसे कट कर लेंगे। तो देखिए, तो अब हम इसे कट कर लेंगे। तो जैसे हमने निशान लगाया था उसी निशान पे हम इसे कट कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हमने कट करके निकाला है। तो एकदम बराबर हमारा उसी ही शेप में हमारी butterfly कट हुई है। तो अब हम इसे छोटे-छोटे हम इसमें कट लगा लेंगे अपने कॉर्नर्स में राउंड शेप में। तो कट लगा के इसे हम सीधा करेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हमने बारीक बारीक कट लगा लिए हैं। तो अब हम अपने कॉर्नर्स को सही करते हुए इसे अच्छे से पलट लेंगे। तो अब हम इसको सुई की मदद से अच्छे से सीधा करके इस तरीके कर लेंगे। हमें अच्छे से इस तरीके कर लेनी है। तो अब हम एक और कपड़ा लेंगे, इसके पीछे हमने कैनवस चिपकाई है। तो इसको हम इस तरीके से butterfly के नीचे रखेंगे और ऊपर से सिलाई लगा लेंगे।
तो ये देखिए, इस तरीके से हमने सिलाई लगा के कंप्लीट कर ली है। तो अब हम एक पट्टी और लेंगे। तो इस पट्टी की चौड़ाई हमने ली है ढाई इंच। इस तरीके से हमने टू एंड हाफ लिया है और इसकी लंबाई हमने ली है चालीस इंच। चालीस इंच हमें इसकी लंबाई लेनी है, हम ज़्यादा भी लेंगे चलेगा, ठीक है। तो अब हम इसमें एक सीधी सीधी सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए, तो अब हम इसमें बॉक्स प्लेट्स बनाएंगे। तो इसी तरीके से हम अपनी प्लेट्स लगाते जाएंगे इसमें और इसे तैयार कर लेंगे। हमें पूरी पट्टी इसी तरीके से बॉक्स प्लेट बना के तैयार करनी है। तो ये देखिए, इस तरीके से हमारी पट्टी बनके तैयार हो गई है। तो अब हम अपनी इसमें पैंट के इस साइड में रखेंगे और ऊपर से एक सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से अब हम इसे इस तरीके से पलटेंगे और ऊपर से लगाएंगे एक दाब सिलाई, ठीक है। इस तरीके से दाब सिलाई लगाने के बाद हमने ली है अपनी butterfly. तो ये हमने जिस तरीके से निकाला था बीच में से, ठीक उसी तरह से एक और निकाला है दूसरे कपड़े से। तो अब हम इसे ग्लू की मदद से अच्छे से चिपका लेंगे। तो ये देखिए, हमें अच्छा सारा ग्लू लगाना है इसमें। इस तरीके से अच्छे से लगाएंगे, ज़्यादा ज़्यादा लगाना है हमें, ताकि ये देखिए अच्छे से हम इसे चिपका सकें। तो ये देखिए, अच्छे से हमने चिपका लिया है। तो अब हम इसका जो भी एक्स्ट्रा है इसे कट करके निकाल लेंगे। ये देखिए, तो अब हम इसे बारीक बारीक हमारा रेशा निकलेगा इसमें कपड़े का, तो इसे हम अच्छे से पिलगा लेंगे। ये देखिए, हमें हल्का हल्का इसे अच्छे से फिनिशिंग देना है, ठीक है। तो देखिए, हमारी butterfly बनके तैयार हो गई है। तो हम इसको इस तरीके से सेंटर करेंगे और ऐसे रखेंगे सेंटर पे, ठीक है। ये देखिए, इस तरीके से हम सिलाई लगा लेंगे इस पे और ये इस तरीके से रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए, तो अब हमें इस तरह से करने के लिए इसमें दो pearls लगाएंगे, एक इस साइड और एक इस साइड में, ठीक है।
तो देखिए, इस तरीके से हमने butterfly के पंख बन के तैयार कर लिए हैं। ये देखें तो अब हम एंटीना ड्रॉ करेंगे, ठीक है? इस तो अब हम इसमें बारीक बारीक पल्स लगाएँगे, ठीक है? हमने butterfly के बीच में भी लगाना है और इसके एंटीने में भी पल्स लगाने हैं। तो अब हम पाँच पल्स एक साथ में लेंगे और इस तरीके से हम इसमें लगाएँगे, ठीक है? बाद हम इसमें वापस से धागा लेंगे और दो दो पल्स में के बीच में हम इसे टाकते जाएँगे। इस तरीके से करने के बाद इसे कंप्लीट कर लेंगे। लास्ट में हम अच्छे से इसे लॉक कर लेंगे। और इसी तरीके से हम अपने एंटीने में भी बारीक बारीक पल्स लगा के इसे भी तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हमने एंटीने में भी पल्स लगा के तैयार कर लिए हैं। तो हमारी butterfly बनके हो गई है तैयार। तो अब हम नीचे जो हमारी प्लेट्स हैं, इनमें भी हमने छोटे छोटे butterfly बनाने हैं। ठीक है, इस तरीके से हम इसमें बारीक बारीक चुन लेंगे बीच में से और इस तरीके से हम इसे धागा पकड़ के खींचेंगे। इस तरह धागा खींचने के बाद इसे अच्छे से लॉक कर लेंगे। तो हल्का धागा हमें खींचना है इस तरीके से, ठीक है। अब इसे लॉक करने के बाद यहाँ पे भी हम एक बारीक वाला पल रखेंगे, ठीक है। इस तरीके से करने के बाद इसे भी अच्छे से लॉक कर लेंगे। और इसी तरीके से हम अपनी पूरी पट्टी को तैयार कर लेंगे।
तो ये देखिए इस तरीके से हमने पूरी ही पट्टी बना के तैयार कर ली है। तो देखिए छोटे छोटे हमने butterfly बना के तैयार कर ली है। तो हमारी पैंट बन के हो गई है तैयार। तो ये देखिए आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट में बताइए। अब हम इसकी साइड फिटिंग लगा के इसे कंप्लीट कर लेंगे।